हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपको आलू की स्टफिंग वाले बहुत ही टेस्टी ब्रेड पकोड़े बनाना बताऊंगी। आप इन्हें नाश्ते में बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं।
सबसे पहले हम ब्रेड पकौड़े की स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हमने ये बॉयल आलू लिए हैं। अब हम आलू को छीलेंगे। अब हम मसाले के लिए तड़का तैयार करेंगे। गैस ऑन करके हमने कढ़ाई रख दी है। अब हम इसमें तेल डालेंगे। अब हम इसमें 1 चम्मच दरदरा कूटा हुआ साबुत धनिया डालेंगे।
बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, बारीक कटे हुए प्याज, हरी मिर्च और प्याज को हम तेल में 2 मिनट के लिए भुनेंगे। 2 मिनट हो गए। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक, 1 चम्मच धनिया पाउडर, जरा सी हींग, आधा चम्मच चाट मसाला, जरा सा मैगी मसाला। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले हमारे तेल में अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसमें आलू डाल देंगे। हम आलू को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू हमारे मसाले में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे नीचे उतार देंगे। ब्रेड पर आलू का मसाला लगाएंगे। अब हम इसे इस तरह से तिरछा काट देंगे।
अब हम ब्रेड को बेसन में डीप करेंगे और इन्हें फ्राई कर लेंगे। ब्रेड पकौड़े दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। बाकी के ब्रेड पकौड़े भी हम इसी तरह फ्राई कर लेंगे। हमने सभी ब्रेड पकौड़े फ्राई कर लिए हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे आलू की स्टफिंग वाले ब्रेड पकौड़े बनकर तैयार हुए हैं। आप इन्हें हरी चटनी के साथ, टमाटो सॉस के साथ, चाय के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाले वीडियो का मैसेज सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।